नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल गुट हेल्ट चिप्स में स्वागत है दोस्तों चारोली के चार चमकार, चेहरा चमकाए हर बार चारोली का उप्योग अडिक तर मिठाई में जैसे हलवा, लड़ू, खीर, पाक आदी में सूखे मेवों के रूप में किया जाता है इसका शरीर के सुन्दर्ता कायाम रखने में भी उप्योग किया जाता है पेश हे कुछ नुस्खे नमबर एक मुहा से नारंगी और चारोली के छिलकों को दूद के साथ पीसकर इसका लेप तयार कर लें और चहरे पर लगाए इसे अच्छी तरह सूख में दें और फिर खुब मसल कर चहरे को धो लें इससे चहरे के मुहा से गायब हो जाएंगे अगर एक हफ्ते तक प्रयोग के बाद भी असर ना दिखाई दे तो लाब होने तक इसका प्रयोग जारी रखें नमबर दो गीली खुजली अगर आप गीली खुजली की बीमारी से पीडित हैं तो 10 ग्राम सुहागा पिसा हुआ एक सौ ग्राम चारोली, दस ग्राम गुलाब जल इन तीनों को साथ में पीस कर इसका पतला लेप तयार करें और खुजली वाले सभी स्थानों पर लगाते रहें ऐसा करीबन चार से पांच दिन करें इससे खुजली में काफी आराम मिलेगा वो आप ठीक हो जाएंगे और बाद में चहरा धो लें इससे आपका चहरा चिकना, सुंदर और चमकदार हो जाएगा इसे एक सब्ताह तक हर रोज प्रेयोग मिलाए बाद में सब्ताह में दो बार लगाते रहें इससे आपका चहरा लगेगा हमीशा चमकदार नमबर चार शीत पित्ती शरीग पर शीत पित्ती के ददोड़े या फुनसिया होने पर दिन में एक पर 20 ग्राम चिरोजी को खुब चबा कर खाएं साथी दुध में चारोली को पीज कर इसका लेप करें इस से बहुत फाइदा होगा ये नुस्खाशी पित्ती में बहुत उपयोगी है दोस्तों में आप तक नई नई वीडियो पहुचाती रहूँ इसके लिए आप